RD SHARMA solution देख रहे हैं, क्लास 11th है, CHAPTER 30 डेरिवेटिव, एक्सरसाइज है 30.5। ये एक्सरसाइज 30.5 थोड़ी इंपॉर्टेंट है। उसका कारण ये है कि जो cbse, NCERT वाले हैं उनके मैक्सिमम क्वेश्चन इसी में है, यहीं पे कवर किए गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 हम ले रहे हैं, इसमें भी डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स। सवाल आपके पास क्या है और कैसे इसको सॉल्व करना है, मैं आपको बता दूं कि ये F x by g x form के सवाल है, यानी दो फंक्शन हैं आपके, ऊपर एफ एक्स है नीचे जी एक्स है। अगर आपका डी बाई डी एक्स करना है तो कैसे करेंगे इसका, तो उसमें क्या करते हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। पहले तो आप ये जी एक्स को लिखिए, उसके बाद ये जो आपने जी एक्स लिखा है उसको यहाँ सीधा लिख दीजिए, तो बचता क्या है एफ एक्स, तो एफ का डैश एक्स कर दीजिए। अब यहाँ पर माइनस करना है आपको, जो पहले हम लोग प्लस करते थे ना, यहाँ ये जो आप ऊपर देख रहे हैं ये बिल्कुल प्रोडक्ट रूल जैसा दिखाई देगा, लेकिन नेगेटिव के साथ है। एफ डैश एक्स तो कर दिया, आप एफ एक्स लिख दीजिए। अब आपको क्या करना है, जी डैश एक्स करना है। अगर मैं इसको यू मान लूँ और इसको वी मान लूँ, थोड़ा आसान हो जाएगा। इसको कैसे कर सकते हैं, नीचे क्या है आपका वी स्क्वायर, और वी को ऐसे लिख देना है, यू डैश करना है, माइनस करना है। अब यू डैश तो हो गया तो यू का रखेंगे, वी डैश कर देंगे, ऐसे करेंगे हम लोग। ओके, तो अब आपको क्या करना है, इसमें ये यू है ये वी है, तो ये यू है ये वी है, इस, इस सवाल को हम पूरा करेंगे ताकि आगे के सवाल आप समझ जाएं, क्योंकि इसको मैं थोड़ा सा गो थ्रू करूंगा। इसको हम पूरा करेंगे। ये आपका यू है एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो यू डैश क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स, वन का जीरो। वी क्या है आपका x plus one, v dash क्या हो जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा, एक्स का वन, तो u v u dash v dash पता है, इस फॉर्मूले में रख देंगे। वी स्क्वायर क्या है आपका, वी स्क्वायर यानी कि ये एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, ये हो गया। इसको ऐसे ही उतार लीजिए यहाँ पे, बिल्कुल सेम ऐसे ही लिख दीजिए। अब वी डैश वी लिखा है तो आपको यू डैश लिखना पड़ेगा, यानी कि टू एक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसको। और अब माइनस लगा दीजिए क्योंकि ये हो चुका है। अब यहाँ पर वन ले आइए, वन इंटू वन के साथ क्या होगा, क्योंकि ये वन है तो यहाँ पर यू आएगा, एक्स स्क्वायर प्लस वन। इसको ओपन कर लेते हैं, इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, two x into x, two x square plus two x, यहाँ पर आएगा minus x square minus one. अब two x square minus x square कितना होगा, माइनस एक्स स्क्वायर, और ये टू एक्स माइनस वन, ये two x plus x square, और ये plus two x minus one, और नीचे क्या है आपका एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। तो ये फाइनल इसका आंसर आ जाएगा इस तरीके से। तो बाकी सवाल भी आपको इसी तरीके से करने हैं।
ये है क्वेश्चन नंबर टू, जहाँ जहाँ Ncert का आएगा मैं आपको बताऊंगा, तो इसको मैं यही बता देता हूँ आपके, आप समझ गए ना किस तरीके से करना है। तो ये u है, u डैश क्या होगा, टू का टू, मतलब x का वन, तो टू केवल बचेगा, ये जीरो हो जाएगा। यहाँ पर आइए, ये ये जीरो, एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा यहाँ पर। अब इसको नीचे उतारिए, एक्स स्क्वायर प्लस वन को होल स्क्वायर, और फिर उसके बाद जो क्रॉस मैंने आपको बताया था two into x square plus one ये, और two x minus one into two x, cross कर दीजिए इसको इससे, इसको इससे, और नेगेटिव रखना है इस बार, और फिर इसको खोल दीजिए, और जो भी आपका सोल्यूशन बनता है, जैसे आपका यहाँ पर देखिए two x square minus four x square आपका माइनस टू एक्स स्क्वायर बन रहा है, बाकी ये टू एक्स प्लस टू तो ऐसे ही रहेगा। हाँ, ये ज़रूर देख रहे हैं कि टू इसमें से कॉमन लिया जा सकता है, तो आप टू कॉमन ले लीजिए, one plus x minus x square, अगर इससे भी कुछ बन सकता था तो काटते, लेकिन बन नहीं रहा है, तो यही इसका फाइनल आंसर हो गया। अगला जो क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें जो आपको फंक्शन दे रखा है वो है x प्लस ई की पावर x और डिवाइडेड बाय है वन प्लस लॉग एक्स। तो u आपका ये हो गया, v आपका ये हो गया, u डैश क्या हो जाएगा, x का वन, e की पावर x का तो e की पावर x ही रहेगा। V डैश देख लेते हैं, वन का ये वन प्लस लॉग एक्स है ना, तो वन का तो ज़ीरो रहेगा और लॉग एक्स का वन बाय एक्स हो जाएगा, ये है केवल वन बाय एक्स बनेगा इसका, ठीक है। अब u इंटू वी डैश और v इंटू यू डैश, लेकिन v इंटू यू डैश आप पहले लिखेंगे, कहने का मतलब ये है कि वन प्लस लॉग एक्स हो ये हो गया और वन प्लस ई की पावर एक्स ये हो गया, माइनस करेंगे इसको, किसको, x प्लस ई की पावर एक्स और ये इंटू वन बाय एक्स। नीचे आपका है, मैं यहाँ लिख रहा हूँ इसको, नीचे जो आपका है वो है वन प्लस ये जो वी स्क्वायर है वन प्लस लॉग एक्स का होल स्क्वायर, इसको लिख नहीं रहा हूँ, यहाँ पर देख लीजिए, इसको बाद में लिखूंगा। ऊपर हम क्या कर रहे हैं, ऊपर हम वन बाय एक्स कॉमन ले रहे हैं, तो वन बाय एक्स हम कॉमन ले लें, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, x into one plus log x one plus e की पावर एक्स और माइनस एक्स प्लस ई की पावर एक्स। ये एक्स बाहर इसलिए लिए क्योंकि इसके साथ आ जाएगा बस। अब इसको खोल लेते हैं, ये आपका बनेगा एक्स, इसको ऐसे मान लीजिए किसी एक से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको मान लीजिए ये है एक्स, एक्स की पावर ई की पावर एक्स, ऐसे मान के चलते हैं। तो वन इंटू एक्स एक्स और one into e x plus e की पावर एक्स, एक्स ई की पावर एक्स प्लस अब log x, x log x और प्लस एक्स ई की पावर एक्स लॉग एक्स, ये आपका है माइनस एक्स और माइनस ई की पावर एक्स। आप देखें ये एक्स और एक्स कैंसिल हो गया, इसमें से आप एक्स लॉग एक्स कॉमन ले लीजिए। आपको याद है ना एक्स हमने बाहर लिया था नीचे के नीचे, एक्स लॉग एक्स बाहर ले लीजिए, तो इससे क्या बनेगा, यहाँ से बनेगा वन और यहाँ से आपका ई की पावर एक्स।
अब आइए आप यहाँ पर, ये है, ये क्या बना, ये बन रहा है आपका, ये माइनस ई की पावर एक्स है और ये है आपका प्लस एक्स ई की पावर एक्स। इससे आप ई की पावर एक्स कॉमन ले, ले सकते हैं, माइनस ले लीजिए, तो यहाँ बनेगा ई की पावर, ये यहाँ पर बने वन, और क्योंकि ये माइनस बाहर ले लिया तो ये अंदर नेगेटिव आ जाएगा माइनस, और ये ले लिया बाहर तो माइनस एक्स माइनस वन बचेगा, तो वन माइनस एक्स क्योंकि माइनस बाहर ले लिया है। और अब आपको याद है नीचे क्या था, ये तो है ही वन प्लस लॉग एक्स का होल स्क्वायर, यानी कि v square one plus log x उसका होल स्क्वायर, और यहाँ पर आपका एक्स, ये इसका फाइनल आंसर आ गया। यह है सवाल संख्या चार, इसमें ऊपर है e की power x minus tan x, नीचे आपका है कॉट एक्स माइनस एक्स की पावर एन। तो पहले इसका डिफ्रेंसिएशन कर देते हैं, यू डैश कर देते हैं, ये यू ये है, वी ये है। यू डैश क्या हो गया, ई की पावर एक्स का तो ई की पावर एक्स रहेगा, और कॉट एक्स ये टेन एक्स का हो जाएगा माइनस सेक्स स्क्वायर एक्स, मतलब सेक्स स्क्वायर एक्स, माइनस तो है ही, सेक्स स्क्वायर, टेन एक्स का होता है सेक्स स्क्वायर एक्स। और वी डैश ले लेते हैं, वी डैश क्या बनेगा आपका, कॉट एक्स का होता है माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, और एक्स की पावर एन का होगा माइनस, ये तो माइनस है ही, एन एक्स की पावर एन माइनस वन। तो मल्टीप्लिकेशन करेंगे प्रॉपर, कैसे, नीचे आपका वी का होल स्क्वायर होगा, तो मैं अभी लिख नहीं रहा हूँ, ये कॉट एक्स माइनस एक्स की पावर एन का होल स्क्वायर है, ये तो यहाँ पर हो ही गया, ऊपर का कर रहे हैं, ये तो आप क्लियर यहीं लिख देंगे ऐसे ही, ऊपर देख रहे हैं तो ऊपर मल्टीप्लाई, मैं यही बता देता हूँ आपको, हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले हमको ये ऐसे करना पड़ता है, पहले इसको लिखेंगे we into you dash, तो कॉट एक्स माइनस एक्स की पावर एन यहाँ हो गया और e x minus sec square x यहाँ हो गया। अब इसको करेंगे, ई की power x minus tan x ये हो गया और minus cosec square x minus n x की पावर एन माइनस यहाँ हो गया। तो अब इसमें आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, चाहे तो कर लीजिए, बस इसमें ये क्या हुआ, ये जो माइनस माइनस यहाँ पर है ना, इससे माइनस पूरा बाहर ले लिया, तो ये भी हटा दीजिए, ये प्लस कर दीजिए, इस माइनस को यहाँ ले लिया है इस जगह, इस जगह, तो ये आपका प्लस हो गया है, बस इतना चेंज है, बाकी सेम चीज़ है यहाँ पर, ये, ये आंसर सेम है जो, और नीचे कॉट एक्स माइनस एक्स की पावर एन का होल स्क्वायर तो चल ही रहा है। सवाल सवाल संख्या ये पाँच हो गई, तो इसमें क्या करेंगे, आपका you by we दिया हुआ है, तो आपका a x square plus b x plus c है, नीचे आपका है p x square plus q x plus r है, ये आपका यू है, ये वी है। अब यू डैश देखिए आप, ए एक्स स्क्वायर का हो जाएगा two a x, b x का बी, सी का ज़ीरो, वी डैश क्या हो जाएगा, पी एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू पी एक्स और इसका हो जाएगा क्यू केवल, और ये कांस्टेंट है तो ज़ीरो हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, नीचे जो है वी स्क्वायर आएगा, ये ध्यान रखिएगा, इसका स्क्वायर रहेगा, तो ये तो आप नीचे देख ही रहे हैं, इसको ऐसे रहने दीजिए। अब इसको ऐसे मल्टीप्लाई करिए, और यहाँ लिख दीजिए, ये दोनों का मल्टीप्लाई करके लिखा हुआ है और इसको से मल्टीप्लाई करिए, माइनस करके यहाँ लिख दीजिए। अब आपको करना क्या है, इसको बस ओपन कर लीजिए, इसमें कुछ भी नहीं है, है ना, इसमें यहाँ यही आपका सोल्यूशन है। बस आपको क्या करना है, आप पी एक्स स्क्वायर को टू एक्स से कर, ए एक्स से करिए, ये लिख दीजिए two A P x cube. P x square, P x square को आप बी से करिए, पहले आप पहले इसको टू एक्स से, टू ए एक्स से कर लेते हैं, क्यू एक्स को टू ए एक्स से करिए तो आपका two A q x square, R को टू एक्स से करिए तो टू ए आर एक्स। इसी तरीके से आप बी से करिए, आप p x square into b ये हो गया, क्यू एक्स इंटू बी आपका ये हो गया, आर इंटू बी आपका ये हो गया। इसी तरीके से आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे और नेगेटिव में खोलेंगे। अब आप देखिएगा इसमें जो अगर कुछ कैंसिलेशन हो रहा है तो कैंसिलेशन कर दीजिए, और अगर आपको लग रहा है कि कुछ आपका बच जा रहा है तो आप ऐसे ले लीजिए, ठीक है। और देखिए एक्स स्क्वायर वाला टर्म ढूंढते हैं सबसे पहले। सबसे अच्छा तरीका ये होता है, ये आपका एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर वाला टर्म है, ये भी एक्स स्क्वायर वाला टर्म है, ये भी एक्स स्क्वायर वाला टर्म है और ये भी एक्स स्क्वायर वाला टर्म है। तो आप क्या करेंगे, इस एक्स स्क्वायर वाले टर्म का मैं बता रहा हूँ आपको, इसको इसी को लिख के बता रहा हूँ, बाकी आप समझ जाएंगे। मैं एक्स स्क्वायर वाला टर्म लिख रहा हूँ, ये है two a q x square, ये है plus b p x square, यहाँ पर हो गया minus two b p x square minus a q x square. देखिए two a q x square और minus a q x square क्या हो जाएगा, ए क्यू एक्स स्क्वायर। ये क्या हो जाएगा, b, b p x square minus two b, two b p x square, ये minus b p x square हो जाएगा, राइट। अब इससे आप एक्स स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, a q minus b p, ये क्लियर हो गया। अब ये एक्स क्यूब वाला टर्म और ये एक्स क्यूब वाला टर्म, ये दोनों कैंसिल हो रहे हैं, इनको हटा दीजिए, एक्स स्क्वायर हो गया। अब एक्स पे आइए, टू ए आर एक्स, इसको लिख देते हैं टू ए आर एक्स, और ये है प्लस बी क्यू एक्स, ये आपका हो गया minus two P C x, और यहाँ पर आपका हो गया माइनस बी क्यू एक्स। तो यहाँ पर टू ए आर एक्स और पी टू बी एस, ये बी क्यू एक्स है, ये बी क्यू एक्स है, तो इसको तो हटा दीजिए आप। अब इसका कुछ हो नहीं सकता, तो आप टू बाहर ले लीजिए, बल्कि टू एक्स ले लीजिए, तो आपका बनेगा A R minus x P, ये आपका एक्स वाला टर्म हो गया। अब कांस्टेंट टर्म देख लीजिए, कांस्टेंट टर्म में क्या हो गया, हमने सारे ले लिए। कांस्टेंट टर्म में आपका ये बी आर है और ये सी क्यू है, B R minus C Q, तो ये आपका B R minus C Q यहाँ आ गया। नीचे जो है मैंने शुरुआत में बताया था, ये वी स्क्वायर तो चल ही रहा है, वो यहाँ पर चल ही रहा है। अब ये जो सवाल है, क्वेश्चन नंबर है ये आपका छठवां, क्वेश्चन नंबर छठवां जो है ये Ncert का सवाल है, तो इसको ज़रा किया जाएगा। X by one plus tan x है दिया हुआ आपको, तो ये ये यू हो गया, ये वी हो गया, यू डैश ले लेते हैं, आपका हो गया एक्स का तो खैर वन ही होता है, वी डैश क्या हो गया, वन का जीरो होगा, टेन एक्स का सेक्स स्क्वायर एक्स हो जाएगा। पहले इसको मल्टीप्लाई करिए इससे, यानी कि वन प्लस टेन एक्स को वन से, तो वन प्लस टेन एक्स ही आएगा, इंटू वन यहाँ किया हुआ है लेकिन मैं नहीं मैं नहीं लिख रहा हूँ। इसको हम कर लेते हैं x into sec square x, तो एक्स सेक्स स्क्वायर एक्स, नीचे क्या आएगा आपका v square, one plus tan x का होल स्क्वायर। बस ये क्या, यही आंसर हो गया, one plus tan x minus x square x. यहाँ देख रहे हैं ब्रैकेट हटा दीजिएगा बस, वन प्लस टेन एक्स का होल स्क्वायर, यही इसका उत्तर हो गया। सवाल संख्या है आपका सात, इसमें है one by a x square plus b x plus c. अब इसके दो तरीके हैं, या तो आप इसको यू लीजिए और इसको वी लीजिए। एक दूसरा तरीका भी आपको बताऊंगा, पहले you we के हिसाब से कर लेते हैं क्योंकि एक्सरसाइज you we की है। तो u dash v dash, u dash क्या होगा आपका, वन का तो ज़ीरो होगा और इसका क्या हो जाएगा, ये two x plus b, b x का बी और ये सी तो ज़ीरो हो जाएगा। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके मैं नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो ही होगा, है ना। आपको डायरेक्ट आपको पूरा लिखना है, मैं बता रहा हूँ बस, यहाँ से यहाँ तक मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, तो ज़ीरो नहीं लिख रहा हूँ मैं। और इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे लेकिन माइनस करते ना, ज़ीरो माइनस ये one into two a two x into b, तो two a x plus b, नीचे क्या आ रहा है आपका, इसका स्क्वायर, तो a x square plus b x plus c. अब देखिए कितना आसान हो गया है, यही इसका उत्तर है ना। अब इसका हम चेन रूल से करते हैं। चेन रूल से कैसे करेंगे, ये जो है इसको आप y मान लीजिए, ऊपर ले जाएंगे y की पावर माइनस वन, तो y की पावर माइनस वन करेंगे तो क्या होगा, माइनस वन, y की पावर माइनस वन माइनस वन यानी कि माइनस टू, y क्या माना है आपने ये वाला, तो ये जगह minus a x square plus b x plus c इसकी पावर माइनस टू, ये कर लिया। उसके बाद आपको y में देखना कि x तो नहीं बचा हुआ है, तो हाँ मतलब x का कंटेंट तो नहीं है, है तो इसका दोबारा करना पड़ेगा। तो ए एक्स स्क्वायर का क्या होगा, एक्स का होगा होगा टू ए एक्स प्लस बी, ठीक है। तो minus two a x plus b को यहाँ रहने दीजिए, और क्योंकि ये y की पावर माइनस टू है तो y नीचे वाई स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि a x square plus b x plus c का होल स्क्वायर। तो ये जो आया आपका और ये जो आया एग्जैक्टली सेम आया, दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। सवाल संख्या है आठ, क्योंकि इस तरीके का क्वेश्चन हम दो तीन देख चुके हैं तो मैं उसको आपको यहीं बताऊंगा। इसमें क्या करेंगे, आपको दिया हुआ है e की power x by one plus x square, okay. तो पहले e की पावर x का कर लेते हैं, u डैश e की पावर x ही आएगा, थोड़ा बड़ा कर देता हूँ इसको।
एक्स स्क्वायर का आपका टू एक्स हो जाएगा। सबसे पहले आपको इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, वो आप यहाँ देख रहे हैं एक्स ई की power x one plus x square, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है टू एक्स इंटू ई की पावर एक्स, और ये जो वी है इसका स्क्वायर कर देना है, जो नीचे वाला है ना उसका स्क्वायर कर देना है, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए अंदर, ये ई एक्स, ये ई एक्स स्क्वायर, ये minus e x two x. इस पूरे से ई की पावर एक्स कॉमन ले लीजिए, one plus x square minus two x आएगा, और ये वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर। ये जो one plus x square minus two x है वो होता है होता है one minus x square x का whole square, a square minus b square, a square a minus b का whole square, a square plus b square minus two a b, तो यही आएगा। तो बस वन, इसको बस इसमें एक चीज़ है, इसको आपको वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर लिखना पड़ेगा, बस इतना आंसर में दिया हुआ है तो ऐसे लिख लेंगे। अब सवाल संख्या मैं नौ ले रहा हूँ यहाँ पर, और उसमें भी ये सवाल इस तरीके का हम देख चुके हैं, तो यही बता दूंगा इसको। नवे सवाल में ये है कि ऊपर वाला है आपका, यही लिख देता हूँ, ई की power x plus sine x, ये आपका यू है, और वी आपका है one plus log x, right. तो पहले you dash कर लेते हैं। You dash में क्या होगा, ई की पावर एक्स का ई पी ई की पावर एक्स रहेगा, साइन एक्स का कॉस एक्स हो जाएगा, और वी का लीजिए, ये वन प्लस लॉग एक्स है, वन का तो जीरो हो जाएगा, लॉग एक्स का वन बाय एक्स हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, नीचे जो है वी स्क्वायर आएगा, इसका मतलब वन प्लस लॉग एक्स का होल स्क्वायर, ये तो हो गया। अब आपको पहले ये v into you dash करना, मतलब ये मल्टीप्लिकेशन करना है, तो one plus log x into e की power x plus cos x ये हो गया, और ई की power x plus sine x into one by x ये हो गया। अब इसमें भी उसी तरीके से करेंगे जैसे मैंने आपको बताया था। कैसे, यहाँ पर आप ये आप वन बाय एक्स कॉमन ले लीजिए या फिर इसका एलसीएम ले लीजिए, तो इसके साथ एक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये वन बाय एक्स बाहर ले लिया तो एक्स नीचे आ जाएगा। ये one x one plus log x e की power x plus cos x minus e की power x plus sine x, यही आंसर है इसका। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। इसमें आपको दिया है x tan x by sec x plus tan x, तो ये u है ये v है, तो पहले u डैश कर लेते हैं। U डैश क्या होगा, इसको हमको करना पड़ेगा उससे, पहले मैं x tan x लिख देता हूँ ऊपर, क्योंकि पहले x का करते हैं, मतलब पहले x फिर tan x का sec square x plus tan x, x का तो वन होता है, तो ये हमने प्रोडक्ट रूल से किया है, तो ये x sec square x plus tan x हो गया। यहाँ पर आप आइए अब we dash पे आते हैं, तो we dash क्या है, सेक एक्स और टेन एक्स, तो सेक एक्स का तो होता है सेक एक्स टेन एक्स और टेन एक्स का होगा सेक्स स्क्वायर एक्स।
तो हम क्या करेंगे, v और u डैश को पहले मल्टीप्लाई करते हैं, यानी अब मैं सेक और टेन को ना केवल s और t लिखूंगा क्योंकि जगह अपने पास लिमिटेड है। तो यहाँ पर हम लिख रहे हैं sec x plus tan x, इसको इससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, x ये इससे x सेक स्क्वायर x और प्लस टेन एक्स, ये हो गया। अब माइनस, माइनस क्या करेंगे, ये x tan x को करेंगे आप इससे, किससे हमारा x सेक स्क्वायर x और टेन एक्स तो ये कर, कर ही दिया हमने, और अब हम ये करेंगे इस, इसका डिफ्रेंसिएशन तो किया ही नहीं अभी, हाँ ये सेक एक्स टेन एक्स, तो ये हो गया sec x tan x plus sec square x. अब मैं नीचे का नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि नीचे का जो है यहाँ बता देता हूँ, नीचे का होगा वी स्क्वायर यानी कि sec x plus tan x का होल स्क्वायर। अभी आप देखिए ये नीचे का है, अभी बाद में बताऊंगा इसका क्या होने वाला है, पहले हम इसको कर लेते हैं। इसमें आप देखिए ये जो सेक प्लस टेन है और ये x sec square x plus tan x है, यहाँ से मैं इन इसमें एस दोनों में दिख रहा है तो हम यहाँ से एक्स ले लेते हैं, x tan x sec x ले लेता हूँ मैं। तो यहाँ क्या बनेगा, यहाँ टेन एक्स और इसका सेक एक्स आगे पीछे कर दिया मैंने बस इसलिए क्योंकि मैं इससे मैच कराना चाह रहा हूँ। तो sec x plus tan x, अगर मैंने यहाँ से एक एक्स हटा दिया, यहाँ से एक एक्स हटा, एस हटा दिया, सेक एक्स हटा दिया, तो sec x plus tan x बन गया। अब आप देखिए इससे sec x plus tan x और इससे sec x plus tan x common ले सकते हैं, तो sec x plus tan x तो इससे कॉमन ले लिया हमने, और नीचे क्या बना आपका, ऊपर क्या बना x sec square x plus tan x और minus x tan x sec x. नीचे क्या है आपका, मैंने बताया था आपको sec x plus tan x का होल स्क्वायर है, तो एक काट दीजिए इससे। ऊपर क्या बना, नीचे sec x plus tan x है, ऊपर आप देखिएगा कि ये आपका टेन एक्स को ऐसे लिख दीजिए, यहाँ पे इसको ले रहा हूँ, ये टेन एक्स को यहाँ लिख दीजिए। इन दोनों से ये एक्स, इन दोनों से हम एक्स और सेक एक्स कॉमन ले सकते हैं, तो मैं इससे ले रहा हूँ x sec x common, x sec x common लेंगे तो एक सेक एक्स बचेगा, यहाँ से एक एक्स और सेक एक्स ले लिया तो टेन एक्स बचेगा, माइनस टेन एक्स, ये तो था ही यहाँ पे। नीचे क्या है आपका sec x plus tan x, clear है, ये वही आ गया जो हमें चाहिए था। इस स्टेप की आवश्यकता नहीं है, इसको आप चाहे तो आप छोड़ सकते हैं, बस ये ध्यान रखिएगा इससे एक सेक एक्स आपको कॉमन ले लेना है, वो यहाँ पर हुआ है, और फिर सेक एक्स टेन एक्स दोनों से कॉमन लेके एक काट दीजिए, जो बाकी बचता है उसमें केवल आप एक्स सेक एक्स कॉमन ले लीजिएगा। अगला सवाल है इसका क्वेश्चन नंबर, ये है सवाल संख्या आपका ग्यारह। इसमें आपको दिया है x sine x by one plus cos x.
तो क्या करने वाले हैं हम लोग, पहले यू डैश निकाल लेते हैं। अब यू डैश को तो हमको प्रोडक्ट रूल से करना पड़ेगा, तो पहले एक्स का यहाँ लिख देते हैं, साइन एक्स का कॉस एक्स कर देते हैं, प्लस साइन एक्स लिख देते हैं, और एक्स का तो वन ही हो जाएगा, तो x cos x plus sine x जो यहाँ, यहाँ आप देख रहे हैं। वी डैश क्या करेंगे, आपका वन प्लस कॉस एक्स है तो वन का तो जीरो हो जाएगा, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स जो आप यहाँ देख रहे हैं। अब मैं आपको यही बताऊंगा इसको। पहले आप क्या करेंगे, ये जो v है इसको उठा के नीचे रख देंगे, वन प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वायर, फिर v को मल्टीप्लाई करेंगे यू डैश से, यानी कि one plus cos x multiply होगा x cos x plus sine x, ये हो गया, और x साइन एक्स मल्टीप्लाई होगा माइनस साइन एक्स से, x sine x, x sine x multiply होगा माइनस साइन एक्स से, माइनस माइनस प्लस हो गया, यहाँ आ गया plus x sine square x हो गया ये। अब हम क्या करेंगे, ये जो साइन स्क्वायर है इसमें थोड़ा सा एक, एक चीज़ आपको समझनी होगी, क्योंकि हमको दिख रहा है यहाँ पर वन प्लस कॉस एक्स है। अगर हम इस sine x sine square x को वन माइनस, क्योंकि साइन स्क्वायर एक्स क्या होता है, one minus cos square x होता है, है ना, और वन माइनस कॉस एक्स क्या होता है, वन माइनस कॉस एक्स, इसको one square minus cos square x मान लीजिए, तो वन माइनस कॉस एक्स और वन प्लस कॉस एक्स हो गया ये। तो one minus cos x one plus cos x हो गया। ये क्यों किया, क्योंकि हमको यहाँ वन प्लस कॉस एक्स दिख रहा है और नीचे वन प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वायर था ही, क्योंकि हमको वी स्क्वायर करना था। अब इस पूरे से one, one plus cos x one plus cos x common ले लीजिए, तो जैसे आप कॉमन लेंगे, यहाँ से कॉमन लेंगे तो आपका एक इससे कट जाएगा, आपका अंतर क्या बचता है, x cos x plus sine x plus x one minus cos x, ठीक है। तो यहाँ बचा x cos x plus sine x, ये तो ले लिया आपने, तो ये बना माइनस एक्स, मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ x minus x plus x है सॉरी, और x into minus cos x तो minus x cos x, right. अब इसमें भी कुछ संभावनाएं हैं क्या हमारे पास, क्या हमारे पास कोई संभावना बन सकती है, क्या हम कुछ कॉमन ले सकते हैं इसमें? अगर हम ले सकते हैं तो हम लेंगे, राइट। या फिर आप, आपके पास एक्स प्लस साइन एक्स तो है ही, ये वाला ये ले लीजिए, एक्स प्लस साइन एक्स तो यहाँ लिख दीजिए, और या एक काम करिए, मैं यहाँ से ले रहा हूँ क्योंकि हम देख रहे हैं कि क्या हम एक और वन, इसका जो उत्तर है अगर आप देखें ये वाला, अगर ये है एक्स प्लस साइन एक्स और कॉस एक्स प्लस वन और नीचे है वन प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वायर। तो जो मैंने आपको काटा, ये जो ये जो कैंसिल किया, इसकी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप कैंसिल करेंगे, नॉर्मल अगर एग्जाम में आएगा तो कैंसिल करेंगे, क्योंकि आपके RD SHARMA में ये कैंसिलेशन नहीं किया है। अब ये क्यों नहीं किया है ये मेरे समझ के बाहर है, ये तो कैंसिल हो रहा है ना, इसको कैंसिल करके लिखते हैं। और यहाँ आप देखेंगे तो इसमें तो क्या करना है, ये x cos x x cos x तो कट ही गया, ऊपर एक्स प्लस साइन एक्स आ गया और नीचे वन प्लस कॉस एक्स। तो मेरे हिसाब से तो यह आंसर होना चाहिए, क्योंकि one plus cos x one plus cos x cut दीजिए, लेकिन x plus sine x by one plus cos x, अब देखिए जो आंसर दिया है उसी से चलना पड़ेगा। इसमें वन प्लस कॉस एक्स मत काटिएगा क्योंकि RD SHARMA ने दिया हुआ है, अदरवाइज हमारा ये होना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। इसमें है जो एफ एक्स आपको दिया है, ये जो फंक्शन दिया है वो है टू की पावर एक्स और कॉट एक्स और डिवाइडेड बाय रूट एक्स। तो इसको हम यू लेंगे, इसको वी लेंगे और फिर यू डैश करेंगे। यू डैश आपको कैसे करना होगा, इसमें लगाना होगा प्रोडक्ट रूल। तो प्रोडक्ट रूल लगाते हैं इसमें, पहले टू की पावर एक्स कॉट एक्स का होता है माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, फिर प्लस कर दीजिए। अब हम करेंगे कॉट एक्स को ऐसे रख देंगे, टू की पावर एक्स का करेंगे तो टू की पावर एक्स का होता है टू की power x log e a, यानी कि लॉग टू। ये आ गया आपका यू डैश। अब हम वी डैश करेंगे तो रूट एक्स का क्या होगा, रूट एक्स, रूट एक्स का ऐसे कैसे होता है, रूट एक्स को हम मानेंगे एक्स की पावर हाफ, और एक्स की पावर हाफ का क्या होता है, हाफ एक्स की पावर हाफ माइनस वन, तो होगा हाफ एक्स की पावर माइनस हाफ, इसको नीचे ले जाएंगे one by two root x, one by two root root x आ गया। अब पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि रूट एक्स को यू डैश से, वो जो यहाँ देख रहे हैं आप, और फिर यू को वी डैश से, जो आप इन दोनों को मल्टीप्लिकेशन यहाँ देख रहे हैं। और डिवाइड कैसे करेंगे, वी स्क्वायर से, रूट एक्स का होल स्क्वायर यानी कि एक्स आएगा इसमें, रूट एक्स का होल स्क्वायर कितना होता है एक्स, तो आप यहाँ पर जो एक्स देख रहे हैं वो ये ऐसे देख रहे हैं। अब इसमें क्या करेंगे हम, ये वाले में हम रूट एक्स मतलब इसका एलसीएम ले लेंगे। अगर इसका एलसीएम लें, जैसे मैं इस पूरे को डिवाइडेड बाय वन मानूँ, तो पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, इसको इससे मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख दीजिए, तो यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट एक्स और ये जो रूट एक्स है ये बन जाएगा कितना, एक्स, ठीक है। और ये जो टू की पावर एक्स है और टू है, इसको कैसे लिखेंगे देखिए, ये ये तो समझ, पहले आप इसको टू टू को हटा देंगे यहाँ से, रूट एक्स को ही लेंगे, इसको टू को हटा रहा हूँ, ऊपर टू की पावर एक्स है, नीचे आपका टू की पावर वन है, तो ये क्या होगा टू की पावर एक्स और ऊपर जाएगा ये टू की पावर माइनस वन, टू की पावर एक्स माइनस वन बन जाएगा ये, ठीक है। तो ये टू की पावर एक्स और टू की टू को हटा के यहाँ टू की पावर एक्स माइनस वन रख दिया। अब आप इसका रूट एक्स एलसीएम ले लीजिए, रूट एक्स इससे मल्टीप्लाई होगा, रूट एक्स रूट एक्स होता है एक्स, और ये तो खैर है ही, और माइनस क्या होगा टू की पावर एक्स माइनस वन जो ये आया, और कॉट एक्स डिवाइडेड बाय क्या होगा, पूरे के नीचे रूट एक्स आएगा, तो रूट एक्स आप देख रहे हैं, रूट एक्स को नीचे ले आइए, इसके साथ एक ही बात है, यहाँ है यहाँ एक ही बात है, तो एक्स रूट एक्स हो गया। ऊपर आप देखिएगा इस जगह पे जो हमने मल्टीप्लाई किया, इसमें जैसे ही हम एक्स को अंदर ले जाएंगे, जिस इस एक्स को अंदर ले जाएंगे तो ये होगा, और टू की पावर एक्स को देखिए यहाँ टू की पावर एक्स, टू की पावर एक्स सब जगह है। तो अभी फिलहाल के लिए हमने इसलिए ये किया था कि रूट जब हम इसका एलसीएम लें तो रूट एक्स ही रहे। फिर उसके बाद अगर आप देखें टू की पावर एक्स माइनस वन है, ये बेसिकली टू की पावर एक्स बाई टू ही तो है, तो टू की पावर एक्स यहाँ से, टू की पावर एक्स यहाँ से, टू की पावर एक्स यहाँ से कॉमन ले लीजिए, तो बाई टू ही बचा। टू की पावर एक्स हमने बाहर ले लिया, यहाँ आया माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, यहाँ आया आपका लॉग टू कॉस एक्स और ये एक्स, कॉट एक्स और log log two cot x x, यहाँ हमने टू की पावर एक्स ले लिया तो बाई टू है, कॉट एक्स बाई टू आया, राइट। यहाँ बस इतना ही आंसर है। ये जो एक्स रूट एक्स है इसको, ये पूरा आंसर हो गया। जो एक्स रूट एक्स है इसको ऐसे लिखा गया है, रूट एक्स है एक्स की पावर हाफ, तो वन और हाफ जुड़ जाएगा तो एक्स की पावर थ्री बाई टू, ऐसे लिखा हुआ है। ये आपका ये आपका फाइनल आंसर है। अब है सवाल संख्या तेरह, इसमें है जो सवाल दिया है वो पहले दिखा दूं आपको। वो दिया है sine x minus x cos x divided by x sine x plus cos x. ये u है, ये v है। पहले u डैश निकालना है, v डैश निकालना है आपको। तो साइन एक्स का हो जाएगा कॉस एक्स और minus x cos x. X cos x का क्या होगा, पहले मैं x cos x का बता देता हूँ। ये x cos x का हम प्रोडक्ट रूल से करेंगे, तो पहले x होगा, cos x का होगा माइनस साइन एक्स और फिर cos x और x का तो फिर वन ही हो जाएगा, तो cos x minus x sine x हो गया। तो cos x माइनस, या ये कहें कि x sine x minus cos x, क्योंकि ये नेगेटिव में है, ध्यान रखिएगा ये नेगेटिव में है, इसलिए इसको प्लस कर दीजिए, इसको नेगेटिव कर दीजिए। यहाँ पर यहाँ पर जो है आपका नीचे x sine x plus cos x है, तो cos x का तो माइनस साइन एक्स डायरेक्ट लिख दीजिए। अब x साइन एक्स का बता देता हूँ आपको, तो x साइन एक्स का cos x plus sine x यहाँ रखिए और d by d x of x ये हो गया, x cos x plus sine x. तो x cos x plus sine x ये हो गया और cos x का तो खैर माइनस साइन एक्स हो ही गया। कहने का मतलब ये है कि इसमें x, इसमें cos x और cos x कैंसिल हो गया, ये x sin x आया, इसमें sin x और sin x कैंसिल हो गया, केवल x cos x आया। तो अल्टीमेटली u डैश आ गया x sin x और v डैश आ गया आपका x cos x। क्लियर है? अब हम अपना काम करेंगे, u डैश को v से मल्टीप्लाई करिए, मतलब x sin x को आप मल्टीप्लाई करेंगे x sin x plus cos x से, और x cos x को मल्टीप्लाई करेंगे आप sin x minus x cos x से। तो x cos x को आप मल्टीप्लाई करें sin x minus x cos x से, और डिनोमिनेटर क्या है आपका, ये v, v का whole square, x sin x plus cos x का होल स्क्वायर। ये अंत तक ऐसे चलेगा, इसको इसको ऐसे लिख दीजिए, ये अंत तक ऐसे चलेगा। ऊपर आपको कुछ नहीं करना है, ऊपर आप मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको। तो ये क्या बनेगा, ये x square sine square x, ये बनेगा cos x x sine x, x cos x sine x, ये बनेगा x cos x sine x, यहाँ हो गया माइनस में, और ये आपका हुआ माइनस माइनस प्लस और x square cos square x, ये हो गया। अब इसमें आप देखिएगा कि ये x cos x sine x, x cos x sine x, ये दोनों कैंसिल हो गए, ये और ये हो गया, कट गए। तो x square sine square x plus x square cos square x. अब एक्स स्क्वायर इससे कॉमन ले लें तो आपका sine square plus cos square अंदर आएगा, sine square plus cos square क्या होता है, वन होता है, तो केवल एक्स स्क्वायर बचा ऊपर। तो यहाँ पर केवल आप एक्स स्क्वायर देख रहे हैं। मैंने कहा था ये नीचे हमेशा ऐसी, मतलब यहाँ से यहाँ तक ये ऐसे ही चल रहा है।
अब है ये सवाल संख्या क्वेश्चन नंबर आपकी 14। इसमें जो सवाल दिया है वो आपको दिखा देता हूँ। इसे 14 में है x square minus x plus one by x square plus x plus one. ये u है आपका, ये v है। U डैश क्या होगा, ये टू एक्स और माइनस वन। V डैश क्या होगा आपका, टू एक्स प्लस वन। ठीक, तो आप v इंटू यू डैश करिए पहले, यानी कि x square plus x plus one और टू एक्स माइनस वन। इसी तरीके से v डैश यू करिए, x square minus x plus one और two x plus one, x square minus x plus one and two x plus one. और डिनोमिनेटर में क्या होगा, v square, x square plus x plus one का होल स्क्वायर। अब इनको प्रॉपर मल्टीप्लाई करिए, सबको मल्टीप्लाई करिए। आई होप ये मल्टीप्लाई करेंगे, एक एक टर्म करना है। जैसे एक्स स्क्वायर को पहले इससे कर दिया, एक्स को इससे कर दिया, फिर वन को इस, इससे कर दिया। जब आप यहाँ पर आएंगे, जब खोलेंगे इसको, तो आप देखेंगे कि कैंसिलेशन हो जाएगा मैक्सिमम चीज़ों का। ये two x cube, two x cube cancel, ठीक है, ये टू एक्स और टू एक्स कैंसिल, ये आपका माइनस एक्स और प्लस एक्स कैंसिल, ये माइनस वन माइनस वन बताया माइनस टू, ये टू एक्स, ये टू एक्स, ये माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस ये x square, minus x square minus x square क्या बन गया, ये आपका हो गया माइनस टू एक्स स्क्वायर। तो माइनस देखिए यहाँ पर एक टू एक्स स्क्वायर ये है, एक टू एक्स स्क्वायर ये है, और ये माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर बन गया माइनस टू एक्स स्क्वायर। तो एक टू एक्स स्क्वायर से ये टू एक्स स्क्वायर कट गया, एक टू एक्स स्क्वायर बचेगा केवल, और ये माइनस वन और माइनस वन टू, बाकी सब कैंसिल हो रही है। Two x square minus two आ गया। चाहे तो आप टू बाहर ले लीजिए, बस ये तो चलेगा नीचे, ये जो वी स्क्वायर है ये नीचे ऐसे ही चलेगा, वी स्क्वायर है ट्वाइस यहाँ से बाहर ले लीजिए, एक्स स्क्वायर माइनस वन आएगा। अगला है सवाल संख्या 15, इसमें है अंडर रूट, मैं पहले सवाल बता देता हूं आपको। Root a plus root x by root a minus root x. तो ये आपका यू हो गया, ये वी हो गया। तो यू डैश ले लेते हैं पहले, यू डैश क्या आएगा, बेसिकली क्या है इसमें यू डैश वी डैश निकालना ही मेन है, अदरवाइज तो बाकी केवल एलसीएम लेना होता है। तो यू डैश निकालेंगे क्या आएगा, रूट ए का क्या होता है जीरो, क्योंकि कांस्टेंट है, प्लस रूट एक्स का हम ऑलरेडी देख चुके क्या होता है one by two root x. मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ इसको, बता देता हूँ इसको रूट एक्स कैसे आएगा। रूट एक्स को हम लिख सकते हैं एक्स की पावर हाफ, एक्स की पावर हाफ क्या होगा, हाफ एक्स की पावर हाफ माइनस वन, यानी हाफ एक्स की पावर माइनस हाफ, यानी वन बाई टू, इसको नीचे ले आएंगे रूट एक्स, तो one by two root x आया ना आपका यू डैश। इसमें बिल्कुल ऐसे ही होगा वी में, जैसे वी डैश क्या होगा आपका, रूट ए का तो जीरो हो जाएगा, यहाँ नेगेटिव आ जाएगा। रूट एक्स का हम कैसे करेंगे, तो one by two root x, तो minus one by two root x. तो पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, one by two root x को आप करेंगे root a minus root x से, फिर root a plus root x को मल्टीप्लाई करेंगे minus two by under root x से, और यहाँ पर नेगेटिव है, पहले तो इसको नेगेटिव को नेगेटिव को आप पॉजिटिव कर दीजिए।
अब one by two root x को चाहे तो आप कॉमन ले लीजिए, तो one by two root x को कॉमन ले लिया हमने, अंदर क्या बना root a minus root x plus root a plus root x, root x root x cancel, ये होगा two root a, two root a by two root x, two two cancel, root a by root root x. लेकिन आपको मैंने बताया था ये तो चलेगा ही, ये वी स्क्वायर है, ये वी स्क्वायर है, वी क्या है root a minus root x whole square, तो root a minus root x का होल स्क्वायर। आप देखेंगे यही आंसर है इसका, root a by root x minus root a minus root x का होल स्क्वायर। सवाल संख्या सोलह है ये, इसमें आपको दिया हुआ है जो एफ एक्स है, यानी कि जो बेसिकली फंक्शन है वो क्या दिया है, वैसे तो f x by g x बताया मैंने, लेकिन ये you by we form है। इसमें है a plus sine x by one plus a sine x, ये यू है ये वी है, यू डैश क्या होगा, ये तो जीरो हो जाएगा, साइन एक्स का कॉस कॉस एक्स हो जाएगा बस। वी डैश क्या होगा, ये है ए वन का जीरो हो जाएगा, कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, साइन एक्स का कॉस एक्स, तो कॉस एक्स और ए ए कॉस एक्स आ गया। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, वी डैश को, इस वी को यू डैश से मल्टीप्लाई करिए, मतलब one plus a sine x को कॉस एक्स से, तो one plus a sine x को कॉस एक्स से। फिर आप मल्टीप्लाई करिए ए कॉस एक्स को ए प्लस साइन एक्स से, तो ए कॉस एक्स को ए प्लस साइन एक्स से, बीच में आपका नेगेटिव है, डिनोमिनेटर में क्या आएगा one plus a sine x का होल स्क्वायर। ठीक है, अब एक एक को मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये तो आप कर लेंगे ना, एक एक को मल्टीप्लाई करेंगे सारा खोल देंगे। अब इसमें आप देखिएगा कि जो a sine x cos x है और a sine x cos x है, दोनों कैंसिल हो रहे हैं, एक पॉजिटिव में है एक नेगेटिव में। यहाँ पर बचेगा कॉस एक्स और minus a square cos x, तो बस आप कॉस एक्स कॉमन ले लीजिए इससे, यहाँ पर आपको इनसे कॉस एक्स कॉमन ले लेना है और कॉस एक्स जैसी कॉमन लेंगे यहाँ से बचेगा वन, यहाँ से बचेगा ए स्क्वायर, तो cos x one minus a square by, ये तो ऐसे ही चलेगा, one plus a sine x का होल स्क्वायर, ये सोलवा उसका उत्तर हो गया। ये है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इसमें है आपका टेन की power x by sine x, ये यू है ये वी है, यू डैश निकाल लेते हैं। टेन की पावर एक्स का क्या होगा, टेन की पावर एक्स मतलब ए की पावर एक्स लॉग ए, तो लॉग टेन, वी डैश क्या होगा इसमें, साइन एक्स का हो जाएगा कॉस एक्स, इसको ऐसे मल्टीप्लाई करिए, साइन एक्स को टेन की पावर एक्स लॉग टेन से, तो जहाँ यहाँ देख रहे हैं आप, और वी डैश को यू से, टेन की पावर एक्स को कॉस एक्स से, और डिवाइडेड बाय क्या होगा आपका v square sine square x. और इसको ज़रा अलग अलग कर लीजिए, इसमें अलग अलग कर लीजिए, ये साइन मैं इसको करके साइन को मैं साइन लिखूंगा, कॉस को सी लिखूंगा, साइन को एस लिखूंगा, तो साइन ये है साइन टेन की पावर एक्स लॉग टेन, नीचे मैं साइन स्क्वायर लिख रहा हूँ माइनस टेन की पावर एक्स कॉस एक्स और साइन स्क्वायर, एक साइन से एक साइन कैंसिल और इस साइन को ऊपर ले जा लेंगे तो क्या बनेगा टेन की पावर एक्स, एक काम कर रहा हूँ मैं टेन की पावर एक्स को मैं कॉमन ले ले रहा हूँ यहीं से, तो टेन की पावर एक्स कॉमन हो गया। अब ये ऊपर ऊपर गया, साइन, एक साइन से साइन काट दिया, साइन ऊपर ले गए, तो हो गया कोसेक एक्स और log ten minus cos by sine है, तो इस, इसको, इसको कॉस बाय साइन स्क्वायर को हम लिख रहे हैं कॉस बाय साइन और नीचे वन बाय साइन, तो कॉस बाय साइन तो कॉट हो गया, वन बाय साइन को कोसेक लिख देंगे, तो होगा कोसेक एक्स और कॉट। तो टेन की पावर एक्स तो कॉमन ले लिया था, यहाँ भी कोसेक कोसेक कॉमन मिल रहा है तो इसको बाहर ले लीजिए, बन जाएगा कोसेक एक्स टेन की पावर एक्स अंदर log ten minus cot x. ठीक है जी, यही इसका उत्तर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 18। तो इसमें क्या करेंगे, 18 में दिया है वन, मतलब फंक्शन दिखा देता हूँ, वन प्लस थ्री की पावर एक्स और वन माइनस थ्री की पावर एक्स, ये यू है ये वी है, तो यू डैश क्या होगा इसमें, देखिए इसमें दोनों मैं एक साथ बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन नंबर 18 और क्वेश्चन नंबर 19, ये क्वेश्चन नंबर 18 है, ये क्वेश्चन नंबर 19 है। पहले क्वेश्चन नंबर 18 बताऊंगा, फिर क्वेश्चन नंबर 19 बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर 18 क्या होगा, ये यू है, वन प्लस थ्री की पावर एक्स, वन तो जीरो हो जाएगा, और थ्री की पावर एक्स क्या होगा, थ्री की power x log three, v dash क्या होगा, ये तो जीरो हो जाएगा, माइनस माइनस थ्री की पावर एक्स होगा, थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री, ठीक है, ये यू डैश हो गया, वी डैश हो गया। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले यू डैश को वी से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री को वन माइनस थ्री की पावर एक्स से, वो यहाँ आप देख रहे हैं, और वन प्लस थ्री की पावर एक्स को माइनस थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री से, मतलब इसको इससे वन प्लस थ्री की पावर एक्स से, मतलब ये फॉर्मूला लगाना है बेसिकली। जब ये हो गया और नीचे क्या होगा, वी स्क्वायर यानी कि वन माइनस थ्री की पावर एक्स का होल स्क्वायर, यहाँ तक तो ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा थोड़ा क्या हो रहा है, इसको प्रॉपर पहले मल्टीप्लाई करिए, थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री और ये वन, राइट, ये तो यहाँ आ गया। उसके बाद थ्री की पावर एक्स, थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री, तो थ्री की पावर एक्स थ्री की पावर एक्स क्या होगा, थ्री की power two x, x plus x two x हो जाएगा और लॉग थ्री। यहाँ पर आइए माइनस माइनस प्लस कर दीजिए पहले, बाकी सारे प्लस हो जाएंगे क्योंकि माइनस यहाँ ले आए ना, प्लस हो जाएंगे। यहाँ भी थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री ये हो जाएगा, और थ्री की पावर एक्स थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री, थ्री की power two x log three, ठीक है। अब इसमें देखिए ये जो है थ्री की power two x log three और थ्री की power two x log three, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ये और ये कैंसिल, तो आपका थ्री की power x log three, three की power x log three, two into three की पावर एक्स लॉग थ्री हो जाएगा ये। यहाँ देखिए टू थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री, और नीचे जो ये चल रहा है वी स्क्वायर, मतलब ये जो आप शुरुआत से लेके चल रहे हैं ना, ये वी वाला, ये तो चल ही रहा है, वन माइनस थ्री की पावर एक्स का होल स्क्वायर। क्लियर है? ये आपका सवाल संख्या हुआ आपका अठारह। अब मैं सवाल संख्या आपको उन्नीस बता रहा हूँ। उन्नीस में बिल्कुल सेम है, एग्जैक्टली सेम है ये। तो थ्री की पावर एक्स ऊपर वाला तो सेम है, नीचे एक्स प्लस टेन एक्स ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं अभी पहले सवाल में, इसके पहले सवालों में हमने हम कर चुके हैं। लेकिन मैं आपको बताऊंगा you dash क्या होगा इसमें, ये यू है ये वी है, थ्री की पावर एक्स और लॉग थ्री, we dash क्या होगा, एक्स का क्या होगा वन, टेन एक्स का क्या होगा सेक्स स्क्वायर एक्स, ठीक है। तो आपको करना क्या होता है, आपको वी यू डैश करना पड़ता है, मतलब पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, यानी एक्स प्लस टेन एक्स को आप थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री जो यहाँ देख रहे हैं आप, इसके बाद थ्री की पावर एक्स को आप वन प्लस एक्स स्क्वायर से करिए, थ्री की power x one plus x square, और वी को उठाइए और नीचे स्क्वायर करके लग दीजिए, तो वी स्क्वायर हो गया एक्स प्लस टेन एक्स का होल स्क्वायर। ओके, इसमें कुछ बन नहीं रहा है, अगर आप मल्टीप्लाई भी करें ना तो कुछ नहीं बनेगा इसमें। आपको बस केवल थ्री की पावर एक्स, थ्री की पावर एक्स दिख रहा है, इसको बाहर ले लीजिए, थ्री की पावर एक्स को बाहर लेंगे, अंदर आएगा x plus ten x log three, ये हो गया। थ्री की पावर एक्स यहाँ से लेंगे तो one plus x square x, यही इसका उत्तर है। वी स्क्वायर तो चल ही रहा है, एक्स प्लस टेन एक्स का होल स्क्वायर तो चल ही रहा है, ठीक है। सवाल संख्या है बीस, इसमें one plus log x by one minus log x, यानी कि one plus log x by one minus log x, ये यू है ये वी है। अब मैं इसको यही बता देता हूँ, यू डैश क्या होगा, वन का जीरो, लॉग एक्स का one by x, v dash क्या होगा, वन माइनस लॉग एक्स, यानी कि वन का जीरो माइनस तो आएगा, लॉग एक्स का वन बाय एक्स, तो one by x one minus one by x. तो आपको क्या करना है, वी यू डैश करना है, मतलब इसको वन माइनस लॉग एक्स को वन बाय एक्स से मल्टीप्लाई करिए जो यहाँ कर रहे हैं, ऐसी वन प्लस लॉग एक्स को माइनस वन बाय एक्स से करिए, तो वन प्लस लॉग एक्स को हमने माइनस वन बाय एक्स से किया और नेगेटिव कर दिया, मतलब माइनस कर दिया। और डिनोमिनेटर में क्या होगा, v square, one minus log x का होल स्क्वायर, ठीक है जी। अब इसमें देखिए हम क्या करेंगे, ये वन बाय एक्स को पहले ये माइनस, सबसे पहले क्या करिए, इस माइनस और माइनस को प्लस कर दीजिए, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ये तो प्लस हो गया, सारे प्लस हो गए। वन बाय एक्स को बाहर ले लीजिए, वन बाय एक्स को बाहर लेंगे तो क्या होगा, अंदर बनेगा one minus log x plus one plus log x, log x log x तो कैंसिल हो गया, ऊपर आए टू, ऊपर आए टू और वन बाय एक्स था, ऊपर आए टू तो टू बाय एक्स आया। अब मैंने आपको बताया कि वी स्क्वायर तो चलेगा, वी क्या है आपका वन माइनस लॉग एक्स का होल स्क्वायर, तो वन माइनस लॉग एक्स का होल स्क्वायर, ये आपका वन माइनस लॉग एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है जी, ये आपका उत्तर हो गया। ये सवाल संख्या था आपका बीस, उन्नीस, बीस, हम इक्कीसवां करेंगे। अब ये है सवाल संख्या आपकी इक्कीस। अब जितने भी क्वेश्चन आगे आ रहे हैं वो सारे के सारे Ncert के सवाल हैं, ठीक है। तो इसमें आपको जो फंक्शन दिया हुआ है वो है four x plus five sine x divided by three x plus seven cos x. इसको u मान लीजिए, इसको v मान लीजिए, u डैश करेंगे, फोर एक्स का क्या होगा, फोर ही बनेगा, फाइव तो ऐसे रहेगा, साइन एक्स का कॉस एक्स बन जाएगा। We dash ले लेते हैं, इसका भी थ्री बनेगा, थ्री एक्स का थ्री बनेगा, डिफ्रेंसिएशन कर रहे हैं और माइनस कर देता हूँ इसको क्योंकि यहाँ पर कॉस एक्स दिख रहा है मुझे, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स होता है, तो ये बन गया। अब आपको क्या करना है, ये वाला क्वेश्चन रूल लगाना है, यानी पहले आप v को u डैश से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि three x plus seven cos x को मल्टीप्लाई करेंगे four plus five cos x से, और माइनस करेंगे four x plus five sine x को मल्टीप्लाई करेंगे three minus seven sine x से। डिनोमिनेटर में आपका आएगा वी स्क्वायर, यानी कि three x plus seven cos x का होल स्क्वायर। अब हम देखेंगे इसको मल्टीप्लिकेशन, आई होप ये मल्टीप्लिकेशन आप कर लेंगे। इसको एक एक करके मल्टीप्लाई करना है सारे टर्म को। जब आप मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर तो आप देखेंगे एक आपका कॉस स्क्वायर का टर्म है, थर्टी फाइव कॉस स्क्वायर आएगा और यहाँ पर थर्टी फाइव साइन स्क्वायर आएगा। बस ये इसमें यही परिवर्तन है, मेन चीज़ यही है, बाकी जो चीज़ है वो प्रॉपर मल्टीप्लिकेशन से आई है, हर एक टर्म का मल्टीप्लिकेशन हुआ है। ये जो थर्टी फाइव कॉस स्क्वायर एक्स है और थर्टी फाइव साइन स्क्वायर एक्स है, इसमें थर्टी फाइव कॉमन ले लीजिएगा, तो कॉस स्क्वायर और कॉस स्क्वायर एक्स और साइन स्क्वायर एक्स प्लस करेंगे तो वन होता है, ये वन हो जाएगा। तो ये जो आपका आ गया और नीचे वी स्क्वायर चल ही रहा है, ये नीचे तक आएगा, तो ये आपका फाइनल आंसर हो गया। ये सवाल संख्या है आपकी बाईस, इसमें आपको दिया है, ये सवाल संख्या बाईस है और ये सवाल संख्या आपका तेईस है। पहले हम सवाल संख्या बाईस देख लेते हैं। बाईस में क्या दिया है, ये है x by one plus tan x. तो इस तरीके के सवाल हम पहले कर चुके हैं और ये सारे रिपीटेड हैं ऑलमोस्ट। तो ये इसको u मान लीजिए और इसको आप v मान लीजिए। तो u डैश क्या होगा, x का वन ही होता है, v डैश क्या होगा, वन का वन, वन का जीरो हो जाएगा, टेन एक्स का सेक्स स्क्वायर एक्स। तो बेसिकली आप लाएंगे सेक्स स्क्वायर एक्स यहाँ पर। अब आपको क्या करना है, वन को वन प्लस टेन एक्स से मल्टीप्लाई करना है, ये हो गया, एक्स को सेक्स स्क्वायर एक्स से करना वो ये हो गया, और डिनोमिनेटर में आपको वी स्क्वायर देना है, यानी कि वन प्लस टेन एक्स का होल स्क्वायर देना है। तो यहाँ पर हो गया one plus tan x minus x square x square x one plus tan x का होल स्क्वायर। इसमें कुछ नहीं करना है, जो चीज़ आएगी वही फाइनल आंसर हो जाएगा। अब मैं आपको बता रहा हूँ क्वेश्चन नंबर है ये तेईस, ठीक, तेईस में आपको दिया हुआ, ये भी सारे Ncert के सवाल चल रहे हैं आपके। तो इसमें दिया है आपको, यहाँ लिख देता हूँ इसको, इसमें दिया है आपको a plus b sine x divided by c plus d cos x, ठीक है जी। अब ये u है, ये v है, u डैश निकालते हैं, a का तो जीरो हो जाएगा, b का b है सामने आएगा, sin x का cos x, v डैश क्या आएगा, c का तो जीरो हो जाएगा, ये d आगे आएगा, cos x का माइनस साइन एक्स, ठीक है। ये यहाँ पर आप देख भी रहे हैं, ये ठीक, वी यू डैश करेंगे, पहले c plus d cos x को बी कॉस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, a plus b sine x को माइनस डी साइन एक्स से करेंगे, ये हो गया आपका। ये माइनस और माइनस कहीं भी दिखे आपको तो प्लस कर दीजिए पहले, आसान हो जाता है। इसको प्लस करिएगा फिर मल्टीप्लाई करिएगा। तो आप एक एक टर्म को मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे सी और बी कॉस एक्स को किया तो बी सी कॉस एक्स आया, इस तरीके से बाकी सारे कर लेंगे। यहाँ पर भी यही करना है आपको। आप देखें ये B D cos square x है और B D sine square x है, इसमें बी डी कॉमन ले लीजिए, साइन स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स होता है वन, जो बचता है आपका नीचे तो वी स्क्वायर चल ही रहा है, यानी कि ये जो c plus d cos x का होल स्क्वायर है वो तो चल ही रहा है, वो आपका नीचे है, तो ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। अब सवाल है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। तो अगर आपको याद हो तो सवाल संख्या पाँच कुछ इसी तरीके का था ऑलमोस्ट। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ क्या चीज़ है आपके पास, P x square plus q x plus r divided by ये है ए एक्स प्लस बी। तो ये यू है ये वी है, तो यू डैश क्या हो जाएगा, पी एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू पी एक्स और ये प्लस क्यू आर का जीरो हो जाएगा, और वी डैश क्या होगा, ए ये तो बी तो जीरो हो गया, ए एक्स का केवल ए आएगा। तो आपको क्या करना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए, यहाँ लिखिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए, यहाँ लिखिए, दोनों के बीच में नेगेटिव साइन, और v कहाँ है आपका ए एक्स प्लस बी, इसका स्क्वायर करके यहाँ लिख दीजिए। अब प्रॉपर मल्टीप्लिकेशन होगा आपका, जब प्रॉपर मल्टीप्लिकेशन होगा तो आप देखिए उसके बाद आपको ये मिलेगा। तो ये जो two A P x square है और ये ए पी एक्स स्क्वायर है, ये तो ए पी एक्स स्क्वायर बन जाएगा, माइनस में है इसलिए, और आप ये जो ए क्यू एक्स है और ए क्यू एक्स को कैंसिल कर सकते हैं, ये कैंसिल हो जाएगा, इसको मैं कैंसिल कर रहा हूँ, टू बी पी एक्स ऐसे आ जाएगा और यहाँ पर b q minus a r ये आपका यहाँ आ गया, और नीचे आपका ए एक्स प्लस बी का होल स्क्वायर। अब आपका सवाल है ये वाला पच्चीस, इसमें दिया है sec x minus one by sec x plus one, ये यू है ये वी है, यू डैश निकालेंगे, सेक एक्स का होता है sec x tan x, one का जीरो हो जाएगा, वी डैश क्या होगा, ये भी सेक एक्स टेन एक्स बनेगा क्योंकि सेक एक्स का होता है सेक एक्स टेन एक्स और ये तो जीरो हो जाएगा। पहले इसको इससे मल्टीप्लाई कर लीजिए, यहाँ लिख दीजिए, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, यहाँ लिख दीजिए, नेगेटिव साइन बीच में, और v square sec x plus one का होल स्क्वायर आप नीचे लिखेंगे। ओके, अब आप प्रॉपर मल्टीप्लाई करेंगे जैसे हम करते चले आ रहे हैं, पूरा इसको इसको इससे, इसको इससे, ऐसे इसको इससे, इसको इससे, और माइनस प्लस का ध्यान रखिएगा। जब ये आपका हो गया तो आप देखेंगे कि ये जो sec square x tan x है और sec square x tan x है, ये प्लस और माइनस में है, इनको कैंसिल कर दीजिए। ये सेक एक्स टेन एक्स और ये sec x tan x, twice sec x tan x हो गया, और वी स्क्वायर तो हम चला ही रहे हैं, ये हमारा वी स्क्वायर, ये जो वी है sec x plus tan x, ये तो नीचे है ही, इसका स्क्वायर कर दीजिए।
यह है सवाल संख्या 26। इसमें आपको जो दिया है वो है u बाई we, बता देता हूँ आपको। यह है x की power five minus cos x divided by sine x. ये u है, ये v है, u डैश निकालेंगे, x की पावर फाइव का फाइव एक्स की पावर फोर हो जाएगा और cos x का minus sine x, cos x का minus sine x, sine x होता है। और v डैश क्या होगा, साइन एक्स का तो cos x होता है। पहले इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, साइन एक्स को इससे फाइव एक्स की पावर फोर और साइन एक्स से, और इन दोनों को कर लीजिए, cos x को x की पावर फाइव और माइनस cos x से, नीचे बीच में नेगेटिव साइन आएगा। और डिनोमिनेटर पे क्या आएगा होगा आपका, ये जो v है इसका स्क्वायर कर लीजिए, यहाँ लिख दीजिए, इसको मल्टीप्लाई करेंगे प्रॉपर। जब मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर तो आप देखेंगे कि एक टर्म जो आपका आएगा, ये जो sine x into sine x ये साइन स्क्वायर एक्स बनेगा, ये cos x into cos x क्योंकि नेगेटिव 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 मतलब पॉजिटिव बनेगा तो कॉस स्क्वायर एक्स आ जाएगा। Sine square x plus cos square x की जगह वन लिखेंगे, बाकी जो आपका आ रहा है वो टर्म वैसे ही रहेगा, नीचे साइन स्क्वायर एक्स चल रहा है, बस इतना ही इसमें परिवर्तन करना है, ये इसका आंसर है। ये है आपका सत्ताईस। तो इसमें आपको दिया है x plus cos x divided by tan x, ये u है ये v है, u डैश निकालेंगे, x का हो जाएगा वन, cos x का हो जाएगा माइनस साइन एक्स और tan x का हो जाएगा sec स्क्वायर x। इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, यहाँ लिखिए, इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, यहाँ लिखिए, बीच में नेगेटिव साइन, नीचे आपका we square चल रहा है टेन स्क्वायर एक्स। इसको आपको सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि कुछ मिलेगा नहीं इससे। ज़्यादा से ज़्यादा आप cos x को sec स्क्वायर x से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो एक cos कट जाएगा या sec x आ जाएगा बस। लेकिन आपके एनसी ये इसमें Ncert में भी और RD SHARMA में भी इतना ही आंसर लिखा है तो यहीं पे छोड़ देते हैं इसको। ये सवाल है आपका क्वेश्चन नंबर 28, इसमें है x डिवाइडेड बाय साइन की पावर एन एक्स। तो x ये u है ये v है, पहले u डैश कर लेते हैं, x का तो खैर वन ही हो जाएगा। V डैश करेंगे तो क्या होगा, इसमें हम प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा आपको। तो पहले तो इसको y की पावर n मान के चलिए, तो ये होगा n y की पावर n माइनस वन, फिर y का करना पड़ेगा d by d x of y करना पड़ेगा ना, यानी साइन एक्स का करना पड़ेगा। तो इसको मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, ये हो जाएगा n साइन की power n minus one x और फिर साइन एक्स का क्या होता है कॉस एक्स, ये हो गया। तो आप v को u डैश से मल्टीप्लाई करिए, मतलब इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, ये साइन की power n x dot one मतलब मल्टीप्लाई बाय वन, और फिर x को आप इससे मल्टीप्लाई करिए, x into n x n sine की power n minus one into x और कॉस एक्स, और डिवीजन में क्या आएगा आपका, वी स्क्वायर, मतलब साइन की पावर एन और उसकी पावर टू है, ये तो टू यहाँ पर इससे मल्टीप्लाई होगा, पावर मल्टीप्लाई हो जाते हैं, तो साइन की पावर टू एन, तो नीचे आपका यही चले two n two n x, ये चलता रहेगा। ऊपर देखिएगा यहाँ पर हम क्या करेंगे इससे, मैंने आपको पहले बताया था कि हमेशा हम जो साइन होता है, ठीक है, इसमें कोई भी पावर जो होगा, चाहे साइन हो चाहे कोई भी पावर हो, इसमें हमेशा जो छोटा पावर है उसको बाहर लेते हैं। तो यहाँ पर साइन की पावर एन है और यहाँ पर आप देख रहे हैं साइन की पावर एन माइनस वन है, तो आप साइन की power n minus one common लेंगे, ये ध्यान रखिएगा हमेशा। जैसे अगर x की पावर एन माइनस वन होता और x की पावर एन होता तो क्या लेते आप, ये x की पावर एन माइनस वन बाहर लेते। वही हमने यहाँ पर किया है, साइन की पावर एन माइनस वन बाहर ले लिया। अब साइन की पावर एन माइनस वन का इसका मतलब ये है कि एक साइन एक्स अंदर होना चाहिए, तभी तो ये बाहर लिया ना आपने, क्योंकि अगर आप साइन एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वन वन मतलब ऐड करेंगे n minus one plus one, तभी तो वन हटेगा। तो ये आपका एक तो ये हो गया साइन की power n minus one into x बाहर ले लिया, ये तो यहाँ से डायरेक्ट आ जाएगा, तो अब बचा क्या आपका एन एक्स कॉस एक्स, थोड़ा बड़ा करके दिखा देता हूँ। साइन की power n minus one x लिया तो यहाँ साइन एक्स अंदर आ गया, यहाँ पर आपका ये चला गया, तो एक्स एन और cos x, x n x cos x. इसमें आपको ये जो साइन की power n minus one x है और साइन की पावर टू एन एक्स, इसको भी करना पड़ेगा। क्यों, देखिए ये है साइन की पावर टू एन एक्स, ये है साइन की power n minus one x, तो ये जब नीचे जाएगा तो बनेगा साइन की power minus n minus one x, negative हो जाता है। अब इसको जोड़ दीजिए टू एन माइनस एन, इसको खोलेंगे तो प्लस वन हो जाएगा, तो टू एन माइनस एन कितना होता है एन, तो एन प्लस वन, तो साइन की power n plus one x ये डिनोमिनेटर में होगा, ऊपर तो आपका sine x minus n x cos x तो चल ही रहा है। अब है सवाल संख्या क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी नाइन, इसमें क्या दिया गया आपको, a x plus b divided by p x square plus q x plus r. ये यू है ये वी है, यू डैश करिए, ए एक्स का वन तो बी तो जीरो ही हो जाएगा, वी डैश करेंगे तो ये होगा two p x plus q, तो इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, यहाँ लिखिए, इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, यहाँ लिखिए माइनस का साइन, इसको खोल दीजिए, नीचे वी स्क्वायर चल ही रहा है, ठीक है, इसका स्क्वायर ये नीचे चल ही रहा है, इसको ओपन करिए, ये हम सवाल ऑलरेडी ऐसा कर चुके हैं, तो आप देखेंगे इसमें ये ए पी एक्स स्क्वायर है, ये minus two a p x square है, तो minus a p x square आएगा। इसी तरीके से ये a q x a q x हो गया कैंसिल, ये minus two b p x है यहाँ लिख दीजिए, a r minus b q यहाँ लिख दीजिए, और नीचे आपका पी एक्स इसका जो चल रहा है p x square plus q x plus r whole square तो चलेगा ही चलेगा।
यह है क्वेश्चन नंबर 30, इसमें है one by a x square plus b x plus c. ये है क्वेश्चन नंबर 7 का, बिल्कुल बिल्कुल सेम है। क्वेश्चन नंबर 7 जो हम कर चुके हैं ना, बिल्कुल सेम है। तो फटाफट बता देता हूँ आपको। यू वन है, वी आपका a x square plus b x plus c है, यू डैश होगा 0, क्यों, 1 का 0 तो कांस्टेंट का 0 होता है। वी डैश इसका हो जाएगा टू ए एक्स, बी का बी, सी का 0। इसको इससे मल्टीप्लाई करिए तो 0 ही आएगा, तो ये 0 हो गया, और 1 into two x plus b, two x plus b और माइनस में है तो minus two x plus b और वी स्क्वायर, इसका स्क्वायर नीचे, यही इसका फाइनल आंसर हो गया। चलिए साहब, ये एक्सरसाइज हो गई आपकी 30.5, राइट। अब अगला जो है वो वी एस ए क्यू है, उसके बाद इसमें वो नहीं है, एम सी क्यू नहीं है, तो वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद हम मैथमेटिकल रीजनिंग पे जाएंगे। चलिए, धन्यवाद।